लेटेस्ट टेकन्यूस पाने के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे पर साथ में बेल आइकन को भी ओन कर दीजे ताकि आने वाली लेटेस्ट टूडियो आप सबसे पहले देख सके नमस्कार दोस्ता मेरे चैनल में आपका फिरस एक बार स्वागत है पर दोस तो दोस्ता ये वीडियो पर पूरा देखते रहें क्योंकि इस वीडियो में हम बात करें वाले शामी के रेट्मी के रेट्मी नोट 5 में 10.2.2.0 का स्टेबल अब्डेट के बारे में तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो तो दोस्तों आप सब्सक्राइब पर पता हुगा कि रेडिमी नोट 5 में या पर लगवाए दो मेने से कोई भी आपडेट रोलाउट नहीं हो चुका है नोबर के या ओडेश सकते हैं या आपको एपको आपडेट रोलाट रोलाट हो चुका था 10.0x4.0 का स्टेबल अपडेट और दोस्तों इस आपडेट में आपको नोबर के अपड़ सिकुर्दी पैच्च भी देखने को मिल चुके था बात करते हैं दोस्तों इसन गुद नूज है क्योंकि आपर दे सकते 10.2 series के आपर नए update 10.2.2.0 के आपर stable update rollout होना start हो चुका है फिलेल के लिए दोसे आपर दे सकते जो आपर चाइना में आपर rollout हो चुका है यह पर stable update है इसके आपर version दे सकते OEGCNFK यह आपर origin है और चाइना स्टेबल आपडेट यह पर publicly rollout हो चुका है इस आपडेट यह आपर दे सकते क्यामरा में जोगे आपर grid line का problems यह आपर fix होने वाला है अपडेटर का नया shortcut देखने को मिलने वाला है file manager, recorder उसके बाद data users का जो भी आपर पूरा ने bugs से आपर स्वाल होने वाले है और साथ में दोसे कुछ आपके आपके hidden feature भी देखने को मिलने वाले है पूरी का पूरी आपके features में आपके आपर review की वीडियो में बताने वाला हूँ उसके बादोसे आपर दे सकते about phone में जाने के आपर दे सकते China का device है Redmi 5 Plus उसमें आपके आपके 10.2.2 का जरू यह आपर stable update rollout हो चुका है और आपके आपके आपर December का Android security patch level भी देखने को मिल चुका है और दोस्ता Redmi Note 5 के आपर नए update 10.2 series का इसके आपर publicly link भी available हो चुका है MIUA का जो forum यह आपर चाइना का उसके आपर available हो चुका है लिएक दोस्तों आपर दे सकते हैं आप उसको download मत कीजिए क्योंकि जो इंडिया के लिए अविलेबल नहीं इस तिर्फ यह आपर चाइना के लिए विलेबल हो चुका है और दोस्तों बात करते हैं इस आपड़ेट यह आपर इंडिया में कब देखने को मिलेगा बात करते हैं इस आपड़ेट में आपको रेर कैमरा में पोट्रेट मोर देखने को मिलेगा की नहीं मिलेगा तो दोस्तों आपर दे सकते हैं जो बैक कैमरा है उसका आपको अभी तक पोट्रेट मोर देखने को नहीं मिलेगा इस आपड़ेट से तो बागे कुछ यापर hidden features से आपके यापर देखने को मिल जाएंगे और दोस्तो अगर आपके यापर Redmi Note 5 में बैख camera में आपको portrait mode और AI feature enable कर देना है तो मैंने उसके यापर special video बना के रखा है उपर आप i button पे उसके यापर दे सकते हैं या फिर description में मैं उस वीडियो के यापर link भी दे दूँगा तो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बस यही Xiaomi के Redmi Note 5 में आने वाले new update के बारे में बात करें वाला था 10.2 series का क्योंकि आप लोगें के बहुत सारे comments मुझे यापर मिल चुकी थे Redmi Note 5 के device के बारे में